बच्चों, आज के अध्याय को शुरू करने से पहले कुछ क्रियाकलाप पर गौर कर लेते हैं। जैसे आप एक स्थान से दूसरे स्थान जाते हैं, उस स्थान तक पहुँचने में आपकी, आपको किस चीज़ की ज़रूरत पड़ती है? या टू व्हीलर हम चलाते हैं या कार चलाते हैं या ट्रक, जो भी व्हीकल्स की बात करें तो वो व्हीकल्स कैसे चलते हैं? आप सभी जानते हैं कि इन सब गाड़ियों को चलाने के लिए पेट्रोल या डीजल की ज़रूरत पड़ती है, कोई ना कोई ईंधन की ज़रूरत रहती है। अगर जब कभी ईंधन ख़त्म हो जाता है या पेट्रोल या डीजल ख़त्म हो जाता है, वो गाड़ी वहीं पर रुक जाती है। ऐसे ही हमारे शरीर में कुछ क्रियाएँ जो होती रहती हैं, इन सबको भी ईंधन की ज़रूरत रहती है, ऊर्जा की ज़रूरत रहती है। अगर हम गाड़ियों की बात करते हैं तो वो जो पेट्रोल डीजल है, वो उनका फ्यूल, वो उसका ऊर्जा का स्रोत है। जब आप डालते हैं तब वो चलते हैं। और आप यदि हम, मैं यदि आपसे सवाल करूँ कि हमारे शरीर में ईंधन का स्रोत क्या है, तो आपके पास, सभी के पास आंसर होगा भोज्य पदार्थ। तो जो हम भोजन लेते हैं उसी से हमें ऊर्जा मिलती है। सही कह रहे हैं? तो भोजन से हमें ऊर्जा तो मिलती है, लेकिन सवाल उठता है कि ये ऊर्जा हमें भोजन से कैसे मिलती है? तो बायोलॉजी में हम पढ़ेंगे कि ये प्रक्रिया जो है एक बहुत लंबी प्रक्रिया है, जिसके ज़रिए जो है बहुत सारी रासायनिक क्रियाएं होती हैं, जिसके फलस्वरूप जो है वो ऊर्जा प्राप्त होती है। आप सिंपली एक लाइन में आप कह देते हो कि हमें ऊर्जा भोजन से मिलती है, लेकिन इस प्रक्रिया को होने में बहुत टाइम भी लगता है और उसकी प्रोसेस के मैकेनिज़्म में भी कई सारी प्रक्रियाओं से वो गुजरता है, रासायनिक क्रियाओं से गुजरता है, तब जाकर ये ऊर्जा हमें मिलती है। और इसी को ही हम कहते हैं श्वसन। अगर मैं कहूँ कि आज आपके दिन भर की यदि सूची बनाइए, कार्यों की सूची बनाइए, तो आपके कार्यों की सूची में क्या-क्या शामिल होगा? जैसे आप सुबह उठ रहे हैं, उठ के आप ब्रश करते हैं, नहाते हैं, खाना खाते हैं, घर में कमरे में एक एक जगह से दूसरी जगह चलते हैं, फिर स्कूल जाते हैं, बाहर निकलते हैं, आपने आपका चलना हो गया, दौड़ना हो गया, आकर खेल रहे हैं, तो ये आपकी शारीरिक क्रियाएँ हैं। और यदि मानसिक क्रियाओं पर बात करूँ तो मानसिक क्रियाओं में जैसे आप सोचते हैं, लिखते हैं, समझते हैं, तर्कपूर्वक जो है आंसर देते हैं, तो ये सारी प्रक्रियाएँ कौन सी हो रही हैं? मानसिक प्रक्रियाएँ हो रही हैं। तो चाहे शारीरिक हो चाहे मानसिक हो, हर एक क्रिया को करने के लिए हमें ऊर्जा की जरूरत पड़ती है। और ये ऊर्जा हमें कहाँ से मिल रही है? भोजन से तो मिल रही है, लेकिन वो कौन सी मैकेनिज्म से गुजर रहा है भोज्य पदार्थ, वो है श्वसन। तो आज हम लोग जो अध्याय पढ़ेंगे वो है इलेवेंथ का अध्याय सत्रह है, जिसका टाइटल है श्वासोच्छ्वास एवं गैसों का आदान प्रदान, यानी कि breathing and exchange of gases. ये मुख्य बातें हैं कि श्वासोच्छ्वास एक अलग प्रक्रिया है और गैसों का आदान प्रदान से सम्मिलित होकर एक मुख्य क्रिया श्वसन की कैसे होती है, कौन-कौन से इसमें एंजाइम शामिल होते हैं या ये कहाँ पर संपन्न होती है, कौन-कौन से अंग इसमें शामिल हैं, ये सारी चीज़ों का अध्ययन हम इस अध्याय के अंतर्गत करेंगे। अगर हम श्वसन की प्रक्रिया को यदि परिभाषा के रूप में यदि देखना चाहें तो वो श्वसन है क्या? तो श्वसन जो है जीवों में होने वाली वह जैव रासायनिक क्रिया है जिसमें जटिल कार्बनिक भोज्य पदार्थ जैसे कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन या फैट, उनका ऑक्सीकरण होता है, जिसमें या जिसके फलस्वरूप जल और कार्बन डाइऑक्साइड बनता है या जटिल कार्बनिक पदार्थ कार्बनिक पदार्थ या CO2 बनता है और साथ में ऊर्जा मुक्त होती है। तो ये श्वसन की डेफिनेशन है या कहना चाहिए परिभाषा है। और अक्सर आपको ये क्वेश्चन आता भी है कि श्वसन क्या है, तो आप इस तरीके से इसको मेंशन कर सकते हैं। तो श्वसन जो है हर एक जीव का, जो भी जीव है, सजीव है, उसका ये एक एसेंशियल पार्ट है, एसेंशियल अभिक्रिया है, एसेंशियल लक्षण है कह ले, चाहे वो एक कोशिकीय जीव हो या फिर बहुकोशिकीय जीव हो। अब एक कोशिकीय जीवों की हम बात करते हैं, जैसे कि अमीबा पैरामीशियम है या फिर बैक्टीरिया है, तो उनमें श्वसन की जो ये प्रक्रिया है वो जो संपन्न होती है, जिसके जरिए ही उनको ऑक्सी उनको ऊर्जा मिलती है और ऊर्जा से विभिन्न कार्य होते हैं। तो एक कोशिकीय जीवों में भी ये श्वसन की प्रक्रिया अनिवार्य लक्षण है और बहुकोशिकीय जीव, चाहे वो पेड़ पौधे हों या हम जीव यानी हम मनुष्य या जितने भी तरह के आप जीव आसपास देखते हो, सभी में ये श्वसन की प्रक्रिया होती है। और श्वसन की प्रक्रिया यदि आप ऐसा सोच रहे हैं कि पौधों में कैसे होती होगी, हम अपनी बात करते हैं तो हम श्वसन से क्या संबंध लेते हैं कि सांस लेना और छोड़ना। लेकिन इससे अलग एक और भी प्रक्रिया इसमें शामिल होती है, जो मुख्य प्रक्रिया होती है वो है श्वसन की, यानी आंतरिक श्वसन, जिसमें ऊर्जा मुक्त हो रही है। पहले ही पहला हिस्सा जो हमने बात की वो है श्वासोच्छ्वास या सांस लेना की जो हम बात कर रहे हैं। तो आप कहेंगे कि पौधों में ये किस तरीके से होता होगा, पौधे में नाक तो होता नहीं है, वो कैसे सांस लेते होंगे? तो इससे संबंधित भी अध्याय आपने पहले जो है उसमें आपने इस पौधों में श्वसन पढ़ लिया है, उसमें प्रक्रिया कैसे होती है वो भी पढ़ लिया है। अब हम बात करेंगे मनुष्य में ये श्वसन की प्रक्रिया कैसे होती है। लेकिन उससे पहले हम अभी ये जानने का प्रयास करते हैं कि श्वसन की प्रक्रिया का मुख्य जो बात होती है उसका समीकरण क्या होता है। तो जैसे आप यहाँ देख रहे हैं, ग्लूकोज लिया गया है, यानी ये भोज्य पदार्थ है, जिसका सूत्र आप देख रहे हो C six H twelve O six plus oxygen. ये ऑक्सीजन कहाँ से ही, जो हमने सांस ले रहे हैं, सांस लेने के साथ अंदर ऑक्सीजन जो, जो जा रही है वो है ऑक्सीजन। इन दोनों की क्रिया का क्या हो रहा है, ऑक्सीडेशन की प्रक्रिया हो रही है, यानी ऑक्सीकरण हो रहा है, जिसमें क्या बन रहा है, CO2 बन रहा है, पानी बन रहा है यानी H2O बन रहा है, और साथ में आप देख रहे हो ऊर्जा उत्पन्न हो रही है, और ये ऊर्जा एटीपी के रूप में संचित होती है, जिस एटीपी को हम ऊर्जा करेंसी, एनर्जी करेंसी भी कहते हैं। आप करेंसी जानते हो, इसका मतलब है कि आप नोट लेके जाते हो, आप बाजार से कुछ भी चीज़ खरीद लेते हो। इसी तरह से हमारे शरीर में ये एटीपी जो है एनर्जी का करेंसी है, जब चाहो आप इससे ऊर्जा ले सकते हो और अपना काम कर सकते हो। मुख्य बात यह है कि ये प्रक्रिया जो है ये कहाँ संपन्न हो रही है, तो माइटोकॉन्ड्रिया में ये संपन्न होती है। इसके तीन हिस्से आपने पहले पढ़े होंगे पौधों में श्वसन में। तो इसमें पहले ग्लाइकोलाइसिस होता है, फिर क्रेब्स साइकिल होता है और फिर इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम होता है, ईटीएस होता है। तो पहला जो आपने पढ़ा ग्लाइकोलाइसिस जो है वो साइटोप्लाज्म में होता है। साइटोप्लाज्म के बाद जो आगे की प्रक्रिया होती है वो माइटोकॉन्ड्रिया में होती है। तो असल चीज़ जो है वो जो तीसरे हमने पढ़ते हैं इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम, वो कहाँ होता है, माइटोकॉन्ड्रिया में होता है। और माइटोकॉन्ड्रिया में ही ऊर्जा संचित होती है एटीपी के रूप में। और इसीलिए आपको याद होगा छोटी कक्षाओं में आपने पढ़ा था कि माइटोकॉन्ड्रिया को ऊर्जा का घर कहते हैं, power house of the cell कहते हैं। अब आप सोचिए इसको power house of the cell क्यों कहते हैं। निश्चित सी बात आपको समझ में आ रही है। इस अभिकर अभिक्रिया में आप देख रहे हैं कि जो भी ऊर्जा उत्पन्न हो रही है वो माइटोकॉन्ड्रिया में हो रही है ऑक्सीकरण के फलस्वरूप, और ये एटीपी के रूप में संचित हो जा रही है। तो जहाँ मतलब जो घर है, जहाँ वो ऊर्जा का घर माइटोकॉन्ड्रिया, इसलिए इसको एनर्जी को power house of the cell mitochondria को कहते हैं। अब देखते हैं कि श्वसन में होता क्या है। अगर हम एक ब्रीफ नोट के बारे में नोट के रूप में यदि हम चलें तो एक्चुअली प्रोसेस ये होती कैसे है। तो जैसे आप ये पिक्चर में आप समझ पा रहे हैं, सबसे पहले जो है, जो हम ब्रीद करते हैं, सांस अंदर लेते हैं, जिसमें यहाँ तो ऑक्सीजन आपको मेंशन हो रही है, लेकिन जो भी हवा में होता है, नाइट्रोजन भी होती है, छोटी बिल्कुल कम मात्रा में CO2 भी होती है, वो भी हम इनहेल करते हैं। यानी ब्रीदिंग जो कर रहे हैं, जो भी हम सांस में अंदर जो जा रही है, वो सारी गैसें अंदर जा रही है। ऐसा नहीं है कि ऑक्सीजन ही अंदर छन के जा रहा है, लेकिन हम यहाँ मेंशन क्या कर रहे हैं, ऑक्सीजन हमने अंदर ली। फिर आप देख रहे हो लंग्स, लंग्स में आगे हम पूरी प्रोसेस को पढ़ेंगे कि कैसे एल्वियोलाई के द्वारा गैसीय आदान प्रदान होता है। फिर लंग्स के द्वारा आप देख रहे हो ये सर्कुलेशन मतलब ब्लड के थ्रू ऑक्सीजन जो है वो कहाँ जा रही है, आप देख रहे हो नेक्स्ट पार्ट उसका टिश्यू या सेल्स हैं, यानी ऊतकों में या कोशिकाओं में ऑक्सीजन जा रही है, वहां पर ये विस्तृत होकर कोशिकाओं में पहुंच जाती है। कोशिकाओं में अब ये प्रक्रिया हो रही है जो हमने अब ये समीकरण की बात की, ये समीकरण में जैसे आप देख रहे हो भोज्य पदार्थ और ऑक्सीजन, तो भोज्य पदार्थ कहाँ से आया? जब भोजन का पाचन होता है, पाचन की जब प्रक्रिया होती है, आपने इसको भोजन जो आपका सिक्सटीन चैप्टर है उसमें आपने पढ़ा होगा कि भोजन का पाचन होता है, फिर उसका अवशोषण होता है, और अवशोषण में ही आपने पढ़ा होगा कि ब्लड कैपिलरीज के द्वारा भोज्य पदार्थ जो है कोशिकाओं तक पहुंचाए जाते हैं। तो ये वही भोज्य पदार्थ है जो कोशिका में ब्लड के थ्रू आया। अब ब्लड के थ्रू ऑक्सीजन भी आई, तो टिश्यू या सेल्स में दोनों चीजें मिल गई, जिसके द्वारा अब वो ऑक्सीडेशन की प्रक्रिया हो रही है। अब जिसमें क्या बन रहा है, CO2 बन रहा है, H2O बन रहा है और ऊर्जा मुक्त हो रही है। अब ऑक्सीजन का उपयोग हो गया, लेकिन अब इसके दौरान क्या बना, CO2 बना। तो CO2 जो बना वो वापस ट्रांसपोर्ट होता है, यानी परिवहित होता है ब्लड के द्वारा ही सेम, और फिर वो कहाँ आ रहा है, लंग्स में आ जा रहा है। और लंग्स में आने के बाद फिर गैसीय आदान प्रदान होता है, जिसके जरिए ये CO2 जो है जब हम एक्सहेल करते हैं, यानी जब हम सांस छोड़ते हैं, तब ये बाहर आ जाता है। इस तरह से ये पूरी एक क्या है, मैकेनिज्म है, जिसमें ऑक्सीजन अंदर ली गई, ग्रहण की गई, अंतर्ग्रहण हुआ, उसका ट्रांसपोर्टेशन हुआ, CO2 बना, CO2 का भी ट्रांसपोर्टेशन हुआ, वो लंग्स में पहुंचा और लंग्स से फिर वो बाहर आ गया। तो ये है श्वसन आ, का होल सोल कहना चाहिए कि मोड या मोटो कह लो। अब हम इस प्रक्रिया को वन बाय वन पूरा जो है अच्छे से देखेंगे कि ऑक्सीजन ग्रहण कैसे होती है, कहाँ पर गैसीय आदान प्रदान होता है, कैसे वो टिश्यू तक पहुँचती है, परिवहन कैसे होता है और फिर सी ऑक्सीजन का परिवहन, CO2 का परिवहन और फिर वापस CO2 का शरीर से बाहर निकलना यानी ब्रीदिंग प्रोसेस में एक्सहेलेशन के द्वारा बाहर निकलना। तो ये सारे प्रोसेस को हम अभी अच्छे से समझने का प्रयास करेंगे। बच्चों, अब हम देखते हैं जीवों में गैसों का आदान प्रदान कैसे हो रहा है या उसमें कौन से अंग शामिल हो रहे हैं और उन अंगों से मिले हुए तंत्र को हम क्या कहते हैं। तो ऑक्सीजन का ग्रहण और कार्बन डाइऑक्साइड को त्यागना, ये जो है आ, इन इनमें इन इनमें जो सम्मिलित अंग है उन, उनको हम श्वसन अंग कहते हैं, श्वसनी अंग कहते हैं और इन सबसे मिला हुआ जो एक तंत्र बनता है वो कहलाता है श्वसन तंत्र यानी रेस्पिरेटरी सिस्टम। अब विविध प्रकार के आप जीव देखते हैं, माइक्रो ऑर्गेनिज्म से लेकर मैक्रो ऑर्गेनिज्म आप देखते हैं, आप छोटे सूक्ष्म जीवों से लेकर वेल जैसे बड़े जीव देखते हैं, अपने आसपास कई तरह के जीव देखते हैं। तो कितने तरह के जीव हैं और कितने तरह की इनमें विविधता है। तो इस विविधता के अनुकूल, क्योंकि वो जिस जगह पर रह रहे हैं वो उनके वातावरण, उनके स्वभाव के अनुकूल है, तो इसीलिए ये जो श्वसन की प्रक्रिया है इसमें जो शामिल अंग हैं इसमें भी विविधता पाई जाती है। तो कौन से जीव किस तरीके से श्वसन की प्रक्रिया करते हैं या कौन से अंग उनमें शामिल होते हैं, इसको हम देखते हैं। तो जैसे निम्न स्तर के जीव हैं, जैसे यदि हम प्रोटिस्टा की बात करें या बैक्टीरिया की बात करें जो एक कोशिकी जीव हैं, या और छोटे निम्न लेवल के जो जीव यानी स्पंज वगैरह हैं, पॉरीफेरेंस हैं, सिलेंट्रेट्स हैं, इनमें जो है सामान्य जो उनकी शारीरिक सतह है उसके द्वारा ही ये गैसों का आदान प्रदान होता है। गैसों का आदान प्रदान का मतलब आप समझ लीजिए कि ऑक्सीजन का अंदर आना और CO2 का बाहर जाना, यानी CO2 को त्यागना, ये ही मैकेनिज्म है जिसे हम बोल रहे हैं गैसों का आदान प्रदान हो रहा है। तो निम्न वर्ग के जीवों में उनकी शारीरिक सतह के द्वारा ही ये संपन्न हो जाता है। अगर उच्च वर्ग के जीव देखते हैं तो उनमें खास अंग होते हैं, जैसे गिल्स हैं मछलियों में होता है, ट्रैकिया है ये कीटों में होता है, लंग्स हैं जैसे हम में है। तो ये उच्च वर्गीय जीवों में ये कुछ खास अंग होते हैं, ये श्वसन अंग होते हैं।
अब इनके आधार पर हम देखें तो ये दो प्रकार की संरचनाएं इसमें शामिल होती हैं। पहली बात श्वसनी सतह, जहां पर ये आदान प्रदान होगा। दूसरा श्वसन अंग। तो ये दो चीजें हम देखते हैं। अब मुख्य बात जो है, श्वसनी जो सतह है जहां पर गैसों का आदान प्रदान हो रहा है, उसकी कुछ विशेषताएं हैं, मुख्य विशेषताएं, मुख्य लक्षण हैं। अगर वो नहीं होंगे तो मुश्किल हो जाएगी गैसों के आदान प्रदान में। तो क्या-क्या ये लक्षण होने चाहिए? तो पहले हम देखते हैं कि जो श्वसन है वो कौन सी प्रोसेस से ये आ, कहना चाहिए गैसों का आदान प्रदान हो रहा है। तो आपने डिफ्यूजन प्रक्रिया पढ़ी होगी, यानी विसरण की प्रक्रिया। विसरण में क्या होता है कि जो अणु है वो उच्च सांद्रता से निम्न सांद्रता की ओर गमन करते हैं। आप इसका एग्जाम्पल भी कई अच्छे से जानते होंगे, जैसे एक जगह पर हमने अगरबत्ती जला ली तो अगरबत्ती का जो धुआं है वो पूरी जगह फैल जाता है और फिर हर जगह उसकी सुगंध आने लगती है। तो इसका भी रीज़न क्या है, ये विसरण की प्रक्रिया के द्वारा उसके अणु क्या हो गए, पूरी हवा में फैल गए, यानी विसरित हो गए। तो यहाँ भी जो श्वसन की प्रक्रिया में ये जो ऑक्सीजन और CO2 का जो आदान प्रदान है वो विसरण के माध्यम से होता है। अभी आप विसरण समझ गए, अधिक सांद्रता से कम सांद्रता की ओर अणु का गमन होता है। तो जो विसरण, विसरण की प्रक्रिया हो रही है तो ये सामान्य सिद्धांत के आधार पर ही काम करती है, तो इसलिए सत, जो श्वसनी सतह है उसकी आवश्यकता पड़ती है और उसका मुख्य लक्षण क्या होना चाहिए, चलिए अब इसको देखते हैं। तो सबसे पहली बात जो है, श्वसनी जो सतह है जहाँ पर गैसों का आदान प्रदान हो रहा है वो सीधे ऑक्सीजन के स्रोत के या वायु या हवा के या वायु या जल के सीधे संपर्क में होना चाहिए। यदि सीधे संपर्क में है तभी तो ऑक्सीजन उसको तुरंत मिलेगी। अगर आप सोचिए ये स्रोत के सीधे संपर्क में नहीं है तो कितनी मुश्किल हो जाएगी ऑक्सीजन को वहाँ तक, अंगों तक पहुँचना। और आप जानते हो पल पल ऑक्सीजन की ज़रूरत पड़ती है। हम थोड़ी देर के लिए मुश्किल से कुछ सेकंड के लिए ही, आप कह लें पाँच सेकंड के लिए ही आप बस अपनी सांस को रोक सकते हैं, अदरवाइज आप अपनी सांस नहीं रोक सकते, क्योंकि ऑक्सीजन की हमें हर पल ज़रूरत रहती है। हर सेकंड आपके ब्रेन को ऑक्सीजन चाहिए, हार्ट को ऑक्सीजन चाहिए। तो हमने मुख्य बात क्या बोली कि सबसे पहले तो वो श्वसनी सतह को ऑक्सीजन स्रोत जल या वायु के करीब होना चाहिए, संपर्क में होना चाहिए। फिर क्या बोला, ये जो सतह है वो बड़ी होनी चाहिए।
मतलब उसकी साइज़ बड़ी होनी चाहिए, साइज़ ज़्यादा होगी जब ही तो ऑक्सीजन विस्तृत अच्छे से होगी। पतली होनी चाहिए, मतलब उसकी जो आ, मोटाई की बात कर रहे हैं वो मोटी नहीं होगी, पतली होनी चाहिए। और तीसरी बात है नम होनी चाहिए, यानी मॉइस्ट होनी चाहिए। मॉइस्ट में ही ऑक्सीजन जल्दी अच्छे से विस्तृत हो सकती है। फिर हम बात करते हैं कि गैसीय आदान प्रदान करने वाली जो सतह है वो अर्धपारगम्य होनी चाहिए, ताकि ऑक्सीजन जल्दी से विस्तृत हो जाए और CO2 बाहर आ जाए, यानी ऑक्सीजन अंदर आ जाए, परासरित हो जाए और CO2 बाहर आ जाए। और फिर चौथी बात जो है, इनके आसपास या चारों तरफ़ रक्त कोशिकाओं का जाल बिछा होना चाहिए। ये कुछ महत्वपूर्ण लक्षण है जो श्वसन की जो सतह है वो उसके लिए इम्पोर्टेंट है। अगर ये लक्षण होते हैं तो बहुत आसानी से गैसीय आदान प्रदान हो सकता है। आप लोग को कुछ कोरोना के समय की बातें याद होंगी कि कोरोना जो है वो सीधे अटैक आपके रेस्पिरेटरी सिस्टम या रेस्पिरेटरी सिस्टम को अटैक कर रहा था, लंग्स को खराब कर रहा था। तो लंग्स में वायु कूपिकाएँ होती हैं, ये श्वसनी सतह होती है, जिसके कारण मतलब जो कोरोना जो आ रहा था वहाँ पर श्वसनी सतह जिसको वायु कूपिका कहते हैं, वहाँ पर वो कफ जमा दे रहा था, जिसके कारण जो है ऑक्सीजन के विसरण में यानी आगे ट्रांसपोर्टेशन में या कह लें कोशिकाओं तक पहुँचने में मुश्किल हो रही थी। इसलिए हम लोग, आप लोग को याद होगा कि बार-बार जो है ऑक्सीजन लेवल को चेक कर रहे थे। ऑक्सीजन लेवल का चेक करने का मतलब है कि पूरे शरीर में वो ऑक्सीजन किस दर से पहुँच रही है। तो ये हमने जाना, ये मुख्य लक्षण होने चाहिए। अब हम देखते हैं कि विभिन्न जंतुओं में, हमने जैसे अभी बात की कि विविध तरह के जंतु होते हैं, उनमें जो है ये श्वसन अंग कौन से होते हैं और ये श्वसन की विधि कौन-कौन सी होती है। तो कुछ जंतुओं की हम बात कर लेते हैं, जैसे एक कोशिकीय जीवाणु या प्रोटिस्ट है, यानी प्रोटोजोअन्स हैं, एनिमल्स हैं, यानी कि यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म है, आप सभी ये जानते हैं। एक कोशिका से इनका शरीर बना होता है। तो यदि हम इनमें श्वसन अंगों की बात करें, ये आप जो टेबल में आप देख पा रहे हैं, प्लाज्मा झिल्ली जो है उनका श्वसन अंग है। और यदि विधि की बात करते हैं तो उसी सामान्य शारीरिक सतह के द्वारा विसरण के माध्यम से ये आदान प्रदान होता है। फिर नेक्स्ट हम देखें पोरीफेरन या सिलेंट्रेट्स, स्पंज, ऐसे तरह के जो जीव हैं, ये भी लोअर ऑर्गेनिज्म है, आप जानते हो। तो कोशिका की बाह्य सतह उनका अंग होता है और ये भी विसरण के माध्यम से इनमें गैसों का आदान प्रदान होता है। फिर आगे हम देखते हैं हेलमिन्थीज हैं।
हेलमिन्थिस भी जो है सामान्य सतह के द्वारा ही इनमें होता है। उनकी जो सतह, जो त्वचा है उसके द्वारा वो उनका अंग है। तो विधि क्या होगी? त्वचीय श्वसन, यानी त्वचा के द्वारा उनमें श्वसन की प्रक्रिया हो रही है, गैसों का आदान प्रदान हो रहा है। अब कीट की बात करते हैं तो कीट में श्वास नाल होता है, यानी ट्रैकिया होता है। ये भी एक एक तरह का श्वसनी अंग है जो इनमें ये पाया जाता है। तो श्वास नाल होने के कारण इनका विधि जो हो जाएगा श्वास नलिकीय हो जाएगा, ट्रैकियल, ट्रैकियल सिस्टम के द्वारा इनमें आदान प्रदान होता है। फिर हम मछली की बात करें, आप ये बचपन से पढ़ते आ रहे हैं कि मछली में गिल्स होते हैं या गलफड़े होते हैं, तो उनका श्वसन अंग क्या हो गया? गिल्स हो गए या गलफड़े हो गए। और मैकेनिज्म क्या कहलाएगा? गिल के द्वारा श्वसन, यानी गलफड़ों के द्वारा श्वसन हो रहा है। फिर हम उभयचर की बात करते हैं तो उभयचर में देखो त्वचा के द्वारा भी होता है, फेफड़ों के द्वारा भी होता है और मुख गुहा के द्वारा भी होता है। उनमें तीन तरीके से श्वसन की प्रक्रिया होती है। और जब वो मेढक जब टैडपोल अवस्था में होते हैं तब उनमें गिल्स भी होते हैं, तो गिल्स के द्वारा भी उनमें श्वसन होता है। तो आप कह सकते हो इनमें चार तरीके का श्वसन पाया जाता है। तो गिल्स में हमने बात की, जब टैडपोल है तब गिल्स के द्वारा श्वसन होगा, लेकिन जब वो एडल्ट हो गया मेंढक तो उसमें आ, हमने बात की त्वचा के द्वारा हो रहा है, फेफड़ों के द्वारा हो रहा है, और जब कभी उसको ऑक्सीजन कम पड़ जाती है तो वो मुख गुहा के द्वारा भी वो श्वसन की प्रक्रिया उसमें होती है। तो जो जिसके द्वारा अंगों के द्वारा हो रही है उसके आधार पर ही हम उनके श्वसन की विधि लिख सकते हैं। त्वचा के द्वारा हो रहा है तो त्वची श्वसन, फेफड़ों के द्वारा हो रहा है तो फुफ्फुसी श्वसन, और मुख गुहा के द्वारा हो रहा है तो मुख गुह्य श्वसन। फिर आगे हम देखते हैं सरीसृप और पक्षी की बात करते हैं। तो ये चूंकि हायर ऑर्डर में ये ऑर्गेनिज्म है, जीव हैं, तो इनमें जो मुख्य अंग है वो फेफड़े होते हैं, यानी लंग्स होते हैं। तो लंग्स के द्वारा जो प्रक्रिया हो रही है वो होती है फुफ्फुसीय श्वसन, यानी लंग्स रेस्पिरेशन। और हम मनुष्यों की बात करें या मैमल्स की बात करते हैं तो उनमें भी जो अंग है वो फेफड़ा होता है और उनमें भी वो लंग्स रेस्पिरेशन होता है, यानी फुफ्फुसी श्वसन के द्वारा ही ये मैकेनिज्म जो है वो संपन्न होती है, यानी गैसों का आदान प्रदान की हम बात कर रहे हैं। तो हमने ये कुछ जीवों की बात की जिसमें आ, कौन से अंग उनके श्वसन के हैं और किस तरीके से ये श्वसन की प्रक्रिया उनमें होती है। ये बहुत इम्पॉर्टेंट है पार्ट, क्योंकि कभी-कभी आपको एक नंबर के क्वेश्चन इस तरीके से पूछ देता है कि हेलमिन्थिस में किस तरीके से होगा, मेंढक में किस तरीके से होगा, या सांप में किस तरीके से होगा श्वसन, या मछलियों में कैसे होता है। अभी हम इसके बारे में और आगे अच्छे से पढ़ेंगे कि जानेंगे कि ये सामान्य सतह से कैसे होता है या अमीबा पैरामीशियम में किस तरीके से श्वसन होता है।